हर साल जब कभी भी यहाँ पर नीट का एग्जाम कंप्लीट होता है उसके बाद में स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन मुझे यहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, जिन स्टूडेंट्स के यहाँ पर कम नंबर आए होते हैं। स्टूडेंट्स मेरे से बार बार यही चीज़ पूछते हैं कि जिन स्टूडेंट्स के यहाँ पर कम नंबर आए हैं या जो स्टूडेंट्स यहाँ पर एनटीए के द्वारा जो क्वालिफाइंग कट ऑफ यहाँ पर बताया गया है वो कट ऑफ यहाँ पर क्लियर नहीं कर पाए हैं, तो क्या ऐसे स्टूडेंट्स यहाँ पर BMS it means Ayurveda and BHMS it means homeopathy and BUMS it means Unani, क्या इन कोर्सेज में ऐसे स्टूडेंट्स एडमिशन ले सकते हैं? तो आज की इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर कंप्लीट डिस्कशन करेंगे और कंप्लीट एनालिसिस करके ये जानेंगे कम नंबर वाले स्टूडेंट्स का यहाँ पर एडमिशन हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो hey guys, this side doctor Mohsin Meena, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, AYUSH Counselling जो है वो अब यहाँ पर कुछ दिनों में स्टार्ट हो जाएगी 2024 सेशन के लिए, और एक्सपेक्टेड डेट जो है वो मैंने आपको पहले भी बताई थी, फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर से ये Counselling यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है BMS BHMS without NEET. तो जो BMS और जो BHMS कोर्स है ये क्या एक डॉक्टरेट डिग्री है। साढ़े पाँच साल का ये कोर्स होता है जिसके अंदर आपको साढ़े चार साल की थ्योरी देखने को मिलती है और एक साल की आपको यहाँ पर इंटर्नशिप देखने को मिलती है। BMS की अगर मैं बात करूं तो आपको जैसा कि पता है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery, इसके अंदर आप आयुर्वेदिक सब्जेक्ट्स के साथ साथ आप यहाँ पर मॉडर्न सब्जेक्ट्स पढ़ते हो। ये जो कोर्स होता है लगभग साढ़े चार साल का होता है। इसके अंदर प्रॉफ वाइज सिस्टम होता है। फर्स्ट प्रॉफ जो होता है वो 18 मंथ्स का होता है, सेकंड प्रॉफ भी कितने मंथ्स का होता है, 18 मंथ्स का होता है, थर्ड प्रॉफ भी यहाँ पर आपको 18 मंथ्स का देखने को मिलता है। उसके बाद में आपकी आती है एक साल की यहाँ पर इंटर्नशिप। इसी तरीके से यहाँ पर BHMS में होता है, और BHMS का मतलब आपको पता है bachelor of homeopathic medicine and surgery, इसके अंदर आपको होम्योपैथिक सब्जेक्ट्स के साथ साथ मॉडर्न सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम होता है Doctor बनने का, और बहुत सारे स्टूडेंट्स BMS या BHMS कोर्स के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं। तो हर साल मेरे पास यही डाउट्स आता है कि जिन स्टूडेंट्स के यहाँ पर कम नंबर हैं या जो एनटीए के द्वारा जो क्वालिफाइंग कट ऑफ जो है वो यहाँ पर निर्धारित किया गया है, अगर उन स्टूडेंट्स के इससे कम नंबर हैं तो वो एडमिशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। तो देखो मैं आपको एक एक करके यहाँ पर चीज़ें बताना स्टार्ट करता हूँ। तो आपको जैसा कि पता है इंडिया के अंदर आपको जो BMS कॉलेजेस हैं वो लगभग आपको 450 प्लस देखने को मिलते हैं, गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट। अगर मैं गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करूं तो टोटल आपको यहाँ पर 90 से भी ज़्यादा गवर्नमेंट कॉलेजेस देखने को मिलते हैं BMS के अंदर, जिसके अंदर आपको गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडेड और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज देखने को मिलती है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। उसके बाद में अगर हम प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो लगभग आपको यहाँ पर 300 से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर कॉलेजेस देखने को मिलते हैं प्राइवेट के, जिसके अंदर आपको प्राइवेट कॉलेज, मैनेजमेंट सीट्स, उसके बाद में जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ होती है जो कि double A triple C counselling के अंदर पार्टिसिपेट करती है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है।
उसके बाद में अगर हम BHMS कॉलेजेस की बात करें तो लगभग 320 से भी ज़्यादा कॉलेजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। गवर्नमेंट कॉलेजेस कितने हैं, 40 से भी ज़्यादा है। इसके अंदर आपको गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडेड और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज देखने को मिलती है। प्राइवेट कॉलेज की अगर मैं बात करूं तो लगभग आपको यहाँ पर 200 से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस देखने को मिलते हैं ऑल ओवर इंडिया के अंदर। यहाँ पर आप देख भी सकते हो प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर आपको प्राइवेट सीट्स, नॉर्मल सीट्स आपको देखने को मिलेगी, मैनेजमेंट सीट्स है, फिर उसके बाद में डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर BMS और BHMS के कॉलेजेस के बारे में जान लिया। उसके बाद में अगर हम यहाँ पर बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो मैंने जैसे कि आपको बताया, सबसे पहले तो स्टूडेंट क्या होना चाहिए, नीट क्वालिफाइड होना चाहिए। उसके जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अगर वो बिलोंग करता है तो इस साल की मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, यहाँ पर 162 मार्क्स होने चाहिए आपके, या इससे ज़्यादा होने चाहिए। अगर आपके इसके ज़्यादा हैं तो आप यहाँ पर BMS या BHMS कोर्स के अंदर एडमिशन ले सकते हो। फिर उसके बाद में अगर हम ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 127 मार्क्स से ज़्यादा होने चाहिए। एससी एसटी के अंदर भी यहाँ पर 127 मार्क्स से ज़्यादा होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद में जो दूसरी चीज़ आती है मेन, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये पता नहीं होता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर अनरिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका यहाँ पर पीसीबी के अंदर जो एग्रीगेट मार्क्स है, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के अंदर टोटल मिला के उनकी कितनी होनी चाहिए, 50% होनी चाहिए। और रिजर्व्ड कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए ओबीसी, एसटी, एसटी के लिए पीसीबी के अंदर जो एग्रीगेट मार्क्स है वो यहाँ पर 40% होना चाहिए। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो आपको यहाँ पर एक बार अपनी ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट भी देख लेनी है, आपका यहाँ पर जो पीसीबी के अंदर मार्क्स कितना बन रहा है वो भी आपको यहाँ पर देख लेना है। उसके बाद में अगर हम टाइप्स ऑफ काउंसलिंग्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर बेसिकली दो टाइप की काउंसलिंग होती है। सबसे पहली होती है ऑल इंडिया काउंसलिंग, जिसे हम डबल ए ट्रिपल सी बोलते हैं। इसके अंदर आपको बेसिकली तीन टाइप के कॉलेजेस देखने को मिलते हैं, गवर्नमेंट और गवर्नमेंट एडेड, जिसकी यहाँ पर 15% सीट्स पार्टिसिपेट करती है। दूसरा होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी या नेशनल इंस्टीट्यूशन, इसकी 100% सीट्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करती है, लेकिन कुछ कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जिनकी 50% सीट्स पार्टिसिपेट करती है, जैसे कि बीएचयू की तो यहाँ पर 100% है, एनआईए जयपुर की भी 100% है, लेकिन एआईआईए गोवा की यहाँ पर 50% है। 50% जो गोवा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर रिजर्व्ड है। उसके बाद में एनईआईएच है जो कि आपको शिलोंग मेघालय के अंदर देखने को मिलता है, इसकी भी 50% जो सीट्स होती है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स होते हैं उनके लिए यहाँ पर रिजर्व रहती है। फिर उसके बाद में आईटीआरए जामनगर की यहाँ पर 100% सीट्स जो होती है वो डबल ए ट्रिपल सी में पार्टिसिपेट करती है, और एनआईएच जो कि आपको कोलकाता के अंदर देखने को मिलता है, इसकी भी 100% सीट्स यहाँ पर डबल ए ट्रिपल सी के अंदर पार्टिसिपेट करती है। फिर उसके बाद में डीम्ड यूनिवर्सिटी की यहाँ पर आपको 100% सीट्स देखने को मिलती है। और डीम्ड यूनिवर्सिटी आप जैसा कि जानते भी हो, केएलई यूनिवर्सिटी है, डीवाई पाटिल है, उसके बाद में भारतीय विद्यापीठ है, ये सारी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए अगर आपको एडमिशन लेना है तो यहाँ पर आपको डबल ए ट्रिपल सी का काउंसलिंग करवाना पड़ेगा। उसके बाद में अगर हम स्टेट काउंसलिंग की बात करें तो स्टेट काउंसलिंग के अंदर आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ पर डीम्ड यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट नहीं करती है, इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
85 परसेंट कोटा सीट्स के लिए Counselling होती है। इसके अंदर गवर्नमेंट और गवर्नमेंट एडेड कोटा की 85 परसेंट सीट देखने को मिलेगी, प्राइवेट कॉलेज की 85 परसेंट सीट्स है, और जो बच्चे अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पर 15 परसेंट के लिए यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर राजस्थान का रहने वाला हूँ और मुझे अगर यूपी में एडमिशन लेना है तो मुझे यहाँ पर किससे जाना पड़ेगा? ऑल इंडिया कोटा 15 परसेंट से जाना पड़ेगा। इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। लेकिन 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 एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, जो ये यूपी स्टेट है वो क्या है? ओपन स्टेट है। तो यहाँ पर आप 100 परसेंट सीट्स पर एडमिशन ले सकते हो प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर। अगर आपको ये नहीं पता है कौन कौन से कॉलेजेस यहाँ पर ओपन स्टेट है, कौन कौन से स्टेट क्लोज स्टेट है, और कुछ स्टेट्स आपको ऐसे भी देखने को मिलेंगे जो सेमी ओपन है, इस चीज़ के रिगार्डिंग अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप उसके बारे में भी आप मुझे बता सकते हैं। हम यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी देख लेते हैं, जैसे कि स्टाइपेंड कितना मिलता है कॉलेजेस के अंदर। अगर हम गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करें तो 6000 से लेकर तीस हज़ार रुपये के बीच में आपको यहाँ पर स्टाइपेंड देखने को मिलता है। फिर उसके बाद में प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर आपको यहाँ पर कोई भी स्टाइपेंड देखने को नहीं मिलता है। डीम्ड यूनिवर्सिटी के अंदर भी आपको यहाँ पर कोई भी स्टाइपेंड देखने को नहीं मिलता है। और ये जो स्टाइपेंड होता है ना वो वेरी करता है college to college, state to state. अब यहाँ पर देखो कुछ प्राइवेट कॉलेजेस ऐसे भी हैं साउथ के अंदर जो स्टाइपेंड प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि S D M Hasan. S D M Hasan यहाँ पर टू थाउजेंड रुपीज़ मंथली देता है इंटर्नशिप के अंदर। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये पता नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत सारे साउथ साइड के जो कॉलेजेस होते हैं वो यहाँ पर स्टाइपेंड प्रोवाइड करते हैं इंटर्नशिप के अंदर प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर। तो ये एक अच्छी चीज़ है, होनी भी चाहिए। मैं तो ये कहूँगा लगभग सारे प्राइवेट कॉलेजेस और डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ को यहाँ पर स्टाइपेंड देना चाहिए, चाहे से वो कम ही दे लेकिन देना चाहिए। इससे होता क्या है, स्टूडेंट्स के अंदर भी एक जोश आता है और उन्हें भी अच्छा लगता है, मतलब स्टाइपेंड अगर उन्हें मिलता है तो। तो ये सारी बातें हो गई Counselling की। अब यहाँ पर देखो मैं आपको प्रीवियस ईयर का नोटिस भी दिखा देता हूँ। प्रीवियस ईयर क्या हुआ था, बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन रहता है कि भैया जो परसेंटाइल होता है वो कब डाउन होता है। अब देखो ये आप प्रीवियस ईयर का नोटिस देख सकते हो। ये जो परसेंटाइल, ये जो नोटिस था परसेंटाइल को लेकर, ये 9 नवंबर 2023 को आया था और इसके अंदर आप देख सकते हो reduction of minimum percentile criteria NEET UG 2023 and AIAPGET 2023 for admission to Ayurveda, Siddha, Unani and homeopathy course in UG and PG courses for academic year 2023 and 24। तो देखो कुछ इस टाइप का नोटिस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हुआ क्या था, पांच परसेंटाइल का यहाँ पर क्या हुआ था, रिडक्शन हुआ था। तो पिछले साल तो हुआ था ये रिडक्शन। इसका मैं आपको नोटिस जो है ये मैं टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये क्वेरी होगी कि इस साल परसेंटाइल यहाँ पर रिड्यूस होगा या नहीं होगा।
अब देखो परसेंटाइल जो रिड्यूस है, एक चीज मैं आपको साफ-साफ बता रहा हूं, ये जो परसेंटाइल रिडक्शन होता है ये आपको थर्ड राउंड के बाद में देखने को मिलता है। जैसे कि जो भी स्टेट्स होते हैं जिनकी Counselling यहाँ पर थर्ड राउंड तक कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद में ये जो परसेंटाइल रिडक्शन है वो यहाँ पर होना स्टार्ट होता है। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। मुझे ऐसा लगता है कि इस साल भी यहाँ पर परसेंटाइल जो है वो यहाँ पर रिड्यूस हो सकती है। तो जो भी बच्चे यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो इस चीज़ को लेकर यहाँ पर ध्यान रखें, क्योंकि पिछले साल भी ये चीज़ हुई थी। बाकी प्राइवेट कॉलेजेस में तो कोई भी सीट यहाँ पर खाली नहीं रहती है। अगर आप यहाँ पर Counselling करवाना चाहते हो तो आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस या डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ वगैरह के लिए यहाँ पर आप Counselling करवा सकते हो। उसके बाद में टाइम टू टाइम अपडेट्स के लिए आपको क्या करना है, हमारा Telegram channel at the rate Being Doctor NEET join करके रखना है। यहाँ पर हम Counselling से रिलेटेड सारे लेटेस्ट अपडेट्स और सारे पीडीएफ्स वगैरह डालते रहते हैं। और जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारा Being Doctor App download नहीं किया है वो हमारा Being Doctor App download करें। यहाँ पर आपको NEET Counselling Guide मिलेगा, जिसके अंदर आपको दो टाइप के प्लान मिलेंगे। एक तो मिलेगा आपको प्लेटिनम प्लान, एक मिलेगा आपको गोल्डन प्लान। देखो इन प्लान्स के अंदर होता क्या है, बेसिकली आपको सारे पीडीएफ्स मिलेंगे, आपको हर एक स्टेट के latest updates, detail counselling guidance सब कुछ मिलेगा आपको यहाँ पर। अब दोनों के दोनों प्लान्स के अंदर फर्क क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो देखो जो गोल्डन प्लान है हमारा, इसके अंदर आपको Counselling गाइडेंस मिलता है, प्लेटिनम प्लान के अंदर भी मिलता है आपको ये। और जो प्रेफरेंस लिस्ट होती है वो आपको दोनों प्लान्स के अंदर मिलती है, और दोनों प्लान्स के अंदर जो प्रेफरेंस लिस्ट होती है वो मैं ही बनाता हूँ। इस चीज़ का आप यहाँ पर ध्यान रखना, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि जिस भी बच्चे को यहाँ पर जितना अच्छा कॉलेज मैं यहाँ पर दिला सकूं उतना अच्छा कॉलेज दिलाने की मैं यहाँ पर कोशिश करता हूं। और कॉलेजेस के बारे में भी मैं बताता हूं आपको। जैसा कि पता है हमारा इंडिया का सबसे बड़ा कोचिंग है आयुर्वेदा के अंदर, और होम्योपैथी के भी, यूनानी के भी काफ़ी स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पर जुड़े हुए रहते हैं। तो लगभग चार पाँच साल मुझे हो गए हैं इस आयुष फील्ड में, तो लगभग लगभग यहाँ पर मुझे सारे कॉलेजेस की नॉलेज है। तो जो प्रेफरेंस लिस्ट होती है सबसे मेन, वो मैं इन दोनों प्लान्स में मैं ही बना कर देता हूँ। बस दोनों प्लान्स में ये फर्क रहता है, एक में जिम्मेदारी आपके ऊपर रहती है, एक में जिम्मेदारी मेरे ऊपर रहती है। होता क्या है बेसिकली मैं बता देता हूँ, जो फॉर्म फिलिंग होता है और जो कंप्लीट Counselling प्रोसेस होता है वो आपको गोल्डन प्लान के अंदर नहीं मिलता है, लेकिन जो प्लेटिनम प्लान होता है उसके अंदर आपको ये चीज़ मिलती है। अगर आप हमारा ये प्लान बाई करना चाहते हो या परचेज करना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है Being Doctor, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको कोई क्वेरी हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हमारी टीम से कांटेक्ट करके जो भी आपके डाउट्स हो या जो भी आपकी क्वेरी हो वो वहाँ पर आप सॉर्ट आउट कर सकते हो। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही था। I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक के लिए लेकर आऊं आप ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो के अंदर इतना ही था। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।